हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, बैंक निफ्टी की वीडियो आपको प्रोवाइड की जा चुकी है, काफ़ी बेहतरीन लॉजिक वहां पे एक्सप्लेन किया गया, आपको काफ़ी पसंद आया, काफ़ी कुछ सीखने को मिला। साथ ही साथ आपको निफ्टी फिफ्टी की भी वीडियो प्रोवाइड की जा चुकी है। कल के दिन अगर आप देखना चाहते हैं कि बैंक निफ्टी में क्या होने वाला है या निफ्टी फिफ्टी में क्या होने वाला है, आप उन वीडियो को जाके देख सकते हैं। यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं हम fin nifty के बारे में, यानी कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में। आप लोगों के काफ़ी कमेंट आए कि आज वीकेंड है, इस वीकेंड पे मतलब आपको तीन दिन की हॉलीडेज मिल गई, तो आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की भी वीडियो प्रोवाइड कराएं। तो सबसे पहले मैं आपको लॉजिक समझाने की कोशिश करता हूं, यहाँ पे लॉजिक समझने की कोशिश कीजिएगा, फिर हम कुछ रेंज समझेंगे कि मार्केट किस रेंज में घूम रहा है। दरअसल मैं आपको पहले एक रेंज का आइडिया दे देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे, देखो बैंक निफ्टी में हमने एक सिनेरियो डिस्कस किया था कि मार्केट में एक डाउनफॉल आया और मार्केट अभी साइडवेज चल रहा है, ना तो ऊपर को ब्रेक कर रहा है ना ही नीचे को कर रहा है। सेम ही सिचुएशन हमें निफ्टी फिफ्टी में भी देखने को मिली थी, एक डाउनफॉल आया और मार्केट एक रेंज में चल रहा है, ना तो इस रेंज से ऊपर निकल रहा है ना फिर इस रेंज से नीचे निकल रहा है, इसी रेंज में घूम रहा है। यही सिचुएशन आप देखेंगे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की भी है। यहाँ पे आप देखेंगे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज का चार्ट लगा हुआ है, वन डे का टाइम फ्रेम लगा रखा है। यहाँ पे जो ये गिरावट आई थी, मार्केट ने वहीं पे ही अपनी एक रेंज बना ली है, ना तो इस रेंज से मार्केट ऊपर निकल रहा है ना इस रेंज से मार्केट नीचे निकल रहा है। लेकिन अब यहां से हमें समझ क्या आ रहा है, यहां से हमें ये चीज समझ में आ रही है, हमारे लिए यहां पे इंपॉर्टेंट लेवल रह जाएगा ये 19,600। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो हमें 19,400 तक का भी सिनेरियो मार्केट में देखने को मिल सकता है। इस चीज का आपको यहाँ पे ध्यान रख के चलना है। लेकिन अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देता है तो आपको ये जो 20,000 है इसका ब्रेकआउट होके प्राइस ऊपर सस्टेन करने दो। अगर ये सिनेरियो क्रिएट हुआ तभी आप एक पॉजिटिव मोमेंटम की मार्केट में उम्मीद कर सकते हैं, नहीं तो इस बीच मार्केट की साइडवेज होने की पॉसिबिलिटी रहेगी। बल्कि यहां तक भी कोई क्लियर डायरेक्शन नहीं रहेगी कि मार्केट ऊपर जा रहा है, नहीं यहां तक कोई क्लियर डायरेक्शन रहेगी कि मार्केट नीचे जा रहा है। आपको ये सिनेरियो मार्केट में अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा। क्लियर समझ में आ गया? या तो नीचे 19,600 का ब्रेकडाउन देके प्राइस नीचे सस्टेन करे या फिर 20,000 का ब्रेकआउट देके प्राइस ऊपर सस्टेन करे, तभी हमें डायरेक्शन क्लियर होगी कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाने की सोच रहा है। चीजें यहां तक समझ में आ गई। मैं आपको वापस वहीं पे लेके आता हूं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे। पहले लॉजिक समझने की कोशिश करते हैं कि मार्केट ने क्या लॉजिक यहाँ पे क्रिएट किया है या क्या मार्केट आपको समझाना चाह रहा है। हालांकि अगर आप यहाँ पे देखेंगे, हमारा जो था प्रीवियस डे क्लोजिंग और Previous Day High दोनों एक ही जोन में थे। अगर आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करें, मार्केट ने आपको एक गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो क्रिएट किया और यहाँ पे जो ये पिछला रेजिस्टेंस जोन था, मार्केट उससे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। भाई रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करे ना करे, वो मैटर नहीं करता है। अगर मार्केट यहीं पे ही टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट देके ऊपर चलता तो हम पॉजिटिव मोमेंटम के बारे में सोचते, या फिर कहीं ना कहीं माइंड में आता कि लॉजिक के कारण मार्केट कहीं ना कहीं अपने Previous Day High को अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है। लेकिन मार्केट ने यहाँ पे कुछ ऐसा मोमेंटम नहीं दिखाया जो पहली कैंडल बनाई उसी का ब्रेकआउट देके मार्केट ऊपर चलने लग जाए, ऐसा कोई सिनेरियो मार्केट ने क्रिएट नहीं किया। यहाँ पे जो ये नेगेटिव कैंडल आने लगी, मैंने बहुत ही बेहतरीन चीज आपको समझाई थी। अगर आपने बैंक निफ्टी वाली वीडियो देखी होगी या निफ्टी फिफ्टी वाली वीडियो देखी होगी, बैंक निफ्टी में ज्यादा डिटेल में डिस्कस किया गया था, नहीं तो जाके देख लेना। सेम ही सिचुएशन आपको लगभग यहाँ पे दिखाई देगी, क्योंकि नीचे हम स्कैल्पिंग कर सकते हैं, एक लॉन्ग पोजीशन नहीं बना सकते, क्योंकि नीचे सपोर्ट बैठे हुए हैं प्रीवियस डे क्लोजिंग के और प्रीवियस डे लो के। जब तक मार्केट इनसे नीचे नहीं जाता हम नेगेटिव साइड पोजीशन बनाने के बारे में नहीं सोच सकते थे। इस बीच मार्केट ने हमें क्या क्रिएट करके दे दिया, यहाँ पे मार्केट ने हमें बना के दे दिया ट्रेडिंग डे हाई और नीचे बना के दे दिया मार्केट ने ट्रेडिंग डे लो। अब फिर से मैं आपसे यहाँ पे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि अगर मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देता तो क्या तब भी हम नेगेटिव साइड पोजीशन लेने के बारे में सोचते? जवाब क्या आना चाहिए आपका, नहीं। क्यों नहीं सोचते? क्योंकि नीचे फिर वही सिचुएशन रहेगी, प्रीवियस डे क्लोजिंग और प्रीवियस डे लो। हम एक स्कैल्पिंग जरूर मार सकते थे अगर मार्केट नीचे की तरफ मोमेंटम दिखाता, लेकिन एक अच्छी पोजीशन जब मार्केट प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन देके चलता तभी मिलती, क्योंकि यहाँ पे हमारा सेटअप काम करता प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला सेटअप। अब यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट ने मोमेंटम दिखाया और आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे दिया। इस सेटअप ने आपके लिए काफी बेहतरीन काम किया। अगर आप लोग नहीं जानते कि भाई ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट वाला सेटअप क्या है या प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला सेटअप क्या है, प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट वाला सेटअप क्या है, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल 30% ऑफ चल रहा है सभी कोर्सेज पे। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो प्ले स्टोर पे भी आज आप चैनल का नाम डालेंगे आपको एप्लीकेशन मिल जाएगी। आप इस 30% के ऑफर का फायदा उठा सकते हैं और इन छुट्टियों का एक अच्छा यूटिलाइजेशन कर सकते हैं चीज़ों को समझने में, अपनी लर्निंग को स्ट्रॉन्ग करने में। वहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से कहाँ पे आपको एंट्री लेनी है, कहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, क्या आपका टारगेट होना चाहिए, सारी चीज़ें आपको वहाँ पे एक्सप्लेन की गई है एग्जाम्पल के साथ। ट्रेंडिंग डेज के लिए अलग स्ट्रेटजीज बताई गई है, रिवर्सल डेज के लिए अलग स्ट्रेटजीज बताई गई है, साइडवेज मार्केट के लिए अलग स्ट्रेटजीज और सेटअप आपको समझाए गए हैं। इस 30% के ऑफर का आप फायदा उठा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। तो फिलहाल हम वापस यहीं पे आते हैं। मार्केट ने क्या बेहतरीन काम किया, आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया और काफी बेहतरीन आपको मोमेंटम मार्केट ने यहाँ पे क्रिएट करके दिया। यहाँ तक चीजें क्लियर होगी। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। कल के दिन मार्केट में क्या सिनेरियो रहेगा उन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। अब उससे पहले हम एक डिस्कशन करेंगे। जैसे कि मैंने आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे क्या दिखाया था, मैं फिर से ले जाकर दिखाता हूं क्योंकि जरूरी है कि मार्केट इस एक रेंज में फंसा हुआ है यहाँ पे। अब इस चीज को हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे देखने की कोशिश करते हैं। दरअसल आप नोटिस करेंगे 28 को मार्केट ने यहाँ पे एक जोन क्रिएट किया, फिर सपोर्ट लिया, इस जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। हम मेन फोकस करेंगे इस वाले जोन पे। क्यों मैं कह रहा हूं इस वाले जोन पे फोकस करेंगे वो आपको अभी समझ में आ जाएगा।
22 को देखो, मार्केट ने इसी जोन का ब्रेकआउट देने की कोशिश की लेकिन दे नहीं पाया। ट्वेंटी फिफ्थ को देखो, मार्केट ने इसी जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। तो यानी कि अब ऊपर की तरफ हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन हमें यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, क्योंकि अगर मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, उससे पहले हम कुछ चीजें मार्क कर लेते हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज रहेगी Previous Day High, ये रहेगा प्रीवियस डे क्लोजिंग और ये रहेगा प्रीवियस डे लो। अगर मार्केट आपको फ्लैट ओपन होकर पॉजिटिव मोमेंटम दिखा रहा है, इस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, अगर मार्केट ऊपर चलने लगा तो पहला रेजिस्टेंस तो बनेगा हमारा Previous Day High, इसका अगर ब्रेकआउट देता है तो ये वाला रेजिस्टेंस जो 19,920 वाला जोन है ये एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा संभल के रहना है क्योंकि मार्केट पहले भी इसका ब्रेकआउट देने की बहुत कोशिश कर चुका है। 22 को तो आप देखेंगे कई बार मार्केट ने कोशिश की लेकिन दे नहीं पाया, लास्ट में आपको रिजेक्शन देखने को मिला और एक अच्छा खासा डाउनफॉल भी मार्केट में देखने को मिला। तो इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, इस सिचुएशन पे आपको अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी है जैसे मार्केट Previous Day High का ब्रेकआउट दे, क्योंकि जो यहाँ पे सेटअप बनेगा आपके Previous Day High के ब्रेकआउट वाले सेटअप पे, इस पे आपको एग्रेसिवली काम नहीं करना है क्योंकि ऊपर रेजिस्टेंस नजदीक है। आप इस पे काम ये तब कर सकते हैं अगर आप पहले से ही पोजीशन में बैठे हुए और मार्केट इसका ब्रेकआउट देके चल रहा है, आप अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते कर सकते हैं, अपने स्टॉप लॉस को यहाँ पे पुट कर सकते हैं, लेकिन नई पोजीशन बनाने की कोशिश नहीं करनी है। अगर कर रहे भी रहे हो नई पोजीशन बनाने की तो सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग पर्पज से एक लॉन्ग पोजीशन बनाने की कोशिश नहीं करनी है। लॉन्ग पोजीशन दो बार से बनेगी, जब मार्केट 19,920 का ब्रेकआउट देके चलेगा तब पॉसिबिलिटीज है कि आप उसे उसके बारे में सोच सकते हैं। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन हुए होके आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे आप इस वाले स्विंग का ब्रेकडाउन होने देंगे। जैसे इसका ब्रेकडाउन होता है तो आपके लिए जो सपोर्ट बनता है, पहला सपोर्ट यहाँ पे बनता है, बनने की पॉसिबिलिटीज है 19,760। अगर इसका भी ब्रेकडाउन देता है तो आपको प्रीवियस डे लो पे अगले सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटीज है। यहाँ तक चीजें क्लियर होगी। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग दिखाता है, अब इस सिनेरियो को समझो, ये थोड़ा सा अलग है। दोस्तों आगे का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे मेरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, ये तो हमने देख लिया कि भाई Previous Day High का रेजिस्टेंस रहेगा, तो इस सिचुएशन पे हम इसी पे ही फोकस करेंगे। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग दे रहा है तो ऊपर हमारा एक और रेजिस्टेंस है, तो इस सिचुएशन पे हम ट्रेड नहीं करेंगे। अगर मार्केट ब्रेकआउट देके ऊपर चलने लग गया तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। हमारे लिए बेहतर है कि मार्केट यहाँ पे टाइम स्पेंड करके, यानी कि Previous Day High से ऊपर और 19,920 से नीचे, अगर इस जोन में टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट देता है तो एक अपॉर्चुनिटीज बन सकती है, नहीं तो एक तरफ बैठे रहना। दूसरी चीज, अगर मार्केट यहाँ से रिवर्सल लेता है इस जोन से तो आपके लिए पहला सपोर्ट बनेगा प्रीवियस डे क्लोजिंग, इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिलेगा 19,760 के अराउंड पॉसिबिलिटीज है। उसके बाद सपोर्ट रहेगा प्रीवियस डे लो पे।
वहीं पे अगला डिस्कशन करिए, अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है तो इस सिनेरियो पे आप फोकस करेंगे इस वाले जोन पे 19,760 के अराउंड आप फोकस करेंगे। इस जोन के आसपास अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है और मार्केट ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है तो आपके लिए सपोर्ट बनेगा प्रीवियस डे लो पे। इसका ब्रेकडाउन अगर आपको मिलता है तो आपको यहाँ पे जो 28 की डे डे क्लोजिंग और डे लो है इस वाले जोन पे अगले सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज है, इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो जो 27 का डे लो है ये आपके अगले सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटीज हैं। लेकिन अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देके आपको रिवर्सल दिखाने की कोशिश करता है तो जब तक प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर नहीं निकलता तब तक आपको इस चीज के बारे में नहीं सोचना चाहिए, पॉजिटिव साइड पोजीशंस बनाने के बारे में नहीं सोचना चाहिए। दोस्तों अगर कंटेंट पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। 30% का ऑफर चल रहा है, इस ऑफर का फायदा आप उठा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। नए हो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.